Hello guys, welcome to Filmy Factor. Bollywood की फिल्में हमेशा से फिल्म के हीरो के नाम से जानी जाती है। फिल्म की स्टोरी भी हीरो के इर्द गिर्द घूमती है। इस मेल डोमिनेटेड फिल्म इंडस्ट्री में हीरोइन सिर्फ नाम के लिए होती है, सिर्फ हीरो का लव इंटरेस्ट या फिर कुछ 10 से 15 मिनट का रोल। और तो और कुछ फिल्मों में हीरोइंस को सिर्फ आइटम सॉन्ग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन बॉलीवुड में कुछ ऐसी भी फिल्में हैं जिसमें हीरो के बजाय पूरी फिल्म हीरोइन यानी कि फीमेल एक्टर पर आधारित है। तो आइए जानते हैं 10 ऐसी फीमेल सेंट्रिक फिल्में जो आपको देखनी चाहिए। नंबर 1, चांदनी बार। 2001 में आई film Chandni Bar female centric cinema में एक लेजेंडरी फिल्म है। फिल्म के लीड रोल में है तब्बू, जो फिल्म में एक बार डांसर के रोल में नजर आती है। फिल्म को डायरेक्ट किया है मधुर भंडारकर ने। ये फिल्म बार डांसर के जीवन पर बनी एक रियलिस्टिक फिल्म है। इस फिल्म के लिए तब्बू को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला है और साथ ही साथ फिल्म को best film on social issues का नेशनल अवार्ड भी मिला है। नंबर 2, लज्जा। 2001 की फिल्म लज्जा हमारे इंडियन सोसाइटी में रहने वाली औरतों के सोशल इश्यूज पर फोकस करती है। Gender inequality, dowry, female foeticide जैसे सोशल इश्यूज को इस फिल्म में बड़े ही सेंसिटिव तरीके से दिखाया है। फिल्म में रेखा, माधुरी दीक्षित, मनीषा कोइराला, महिमा चौधरी जैसी उस समय की लीडिंग एक्ट्रेसेस नजर आती है। फिल्म में अनिल कपूर, अजय देवगन और जैकी श्रॉफ भी है, लेकिन एक फीमेल ओरिएंटेड फिल्म होने के कारण फिल्म में फीमेल एक्टर्स पर पूरा फोकस किया है। Number 3, no one killed Jessica. 2011 में रिलीज हुई film no one killed Jessica Delhi में हुए जेसिका लाल हत्याकांड पर आधारित है। फिल्म में रानी मुखर्जी और विद्या बालन लीड रोल में नजर आते हैं। फिल्म में रानी मुखर्जी एक न्यूज जर्नलिस्ट है, तो विद्या बालन जेसिका की बहन सबरीना का रोल प्ले करती नजर आती है। जेसिका हत्याकांड जैसी रियल इंसिडेंट्स पे बनी इस फिल्म में जेसिका को किस तरह से मीडिया की मदद से जस्टिस दिलाया गया, ये दिखाया है। नंबर 4, पिंक। 2016 में रिलीज हुई film Pink male dominated society में फीमेल्स को किस नजरिए से देखा जाता है, ये दिखाया है। एक औरत का ना कहना मतलब ना कहना ही होता है, नो मीन्स नो। फिल्म में तापसी पन्नू और कीर्ति कुल्हारी लीड रोल में नजर आती है, तो अमिताभ बच्चन भी एक इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। Number 5, page 3। Director Madhur Bhandarkar अपने रियलिस्टिक और फीमेल सेंट्रिक सिनेमा के लिए जाने जाते हैं। 2005 की film page 3 high society के पेज 3 कल्चर को एक्सपोज करती है। फिल्म में कोंकणा सेन शर्मा लीड रोल में नजर आती है। साथ ही साथ तारा शर्मा और संध्या मृदुल सपोर्टिंग रोल में नजर आती है। इस फिल्म को 2005 की बेस्ट फिल्म का नेशनल अवार्ड भी मिल चुका है। नंबर 6, पंगा। कंगना रनौत की फिल्म पंगा एक ऐसी विमेन की कहानी है जिससे लगभग हर इंडियन मैरिड विमेन रिलेट कर पाती है। शादी के बाद कई सारी औरतें अपने सपने भूलकर अपना घर और अपने बच्चों के सपने पूरे करने के लिए मेहनत करती है, लेकिन अगर उसके फैमिली वाले उसे सपोर्ट करें तो वो भी अपने सपने पूरे करने के लिए कमबैक कर सकती है। ये एक सादगी से भरी फिल्म है जो हर एक इंडियन वुमेन को देखनी चाहिए। नंबर 7, फैशन। 2008 की one of the best film कोई है तो वो है फैशन। फिल्म फैशन प्रियंका चोपड़ा के करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुई। प्रियंका चोपड़ा के साथ साथ फिल्म में कंगना रनौत और मुग्धा गोडसे इंपॉर्टेंट रोल्स में नजर आती है। ये फिल्म मॉडलिंग और फैशन वर्ल्ड की रियलिटी, मॉडल्स का स्ट्रगल और मॉडलिंग वर्ल्ड की सारी बातें हमें बताती है। इस फिल्म के लिए प्रियंका चोपड़ा को नेशनल अवार्ड के साथ साथ कई सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं और कंगना रनौत को भी इस फिल्म के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला है।
Number eight, English Vinglish. 2012 की फ़िल्म इंग्लिश विंग्लिश एक सादगी से भरी फील गुड फ़िल्म है। फ़िल्म में श्रीदेवी एक हाउसवाइफ है, जिसे इंग्लिश नहीं आती और इसकी वजह से उसका हस्बैंड और उसके बच्चे उसको अपने से कम समझते हैं और उन्हें उनकी शर्म आती है। अपनी सेल्फ आइडेंटिटी और सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए श्रीदेवी इंग्लिश ट्यूशन ज्वाइन करती है। अगर किसी को इंग्लिश नहीं आती तो इसमें कोई शर्म नहीं है और उस इंसान को अपने से कम नहीं समझना चाहिए। ये इस फ़िल्म से हमें सीखने मिलता है। नंबर नाइन, थप्पड़। 2020 की फ़िल्म थप्पड़ इंडियन सोसाइटी में विमेंस के एक बहुत ही सेंसिटिव इश्यू को हमारे सामने लाती है। फ़िल्म में तापसी पन्नू लीड रोल में नज़र आती है। अगर गुस्सा आने पर एक इंसान अपनी बहन या माँ को थप्पड़ नहीं मारता तो उसे अपने बीवी को भी थप्पड़ मारने का कोई अधिकार नहीं है। एक थप्पड़ को एक छोटी सी बात कहकर टाल देना आगे चलकर डोमेस्टिक वायलेंस को बढ़ावा दे सकता है। ये इस फ़िल्म के ज़रिए दिखाने की कोशिश की गई है। Number ten, Queen. Kangana Ranaut के करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुई फ़िल्म क्वीन बॉलीवुड की one of the best women centric फ़िल्मों में से एक है। फ़िल्म में कंगना रनौत अपनी शादी टूटने पर अकेली हनीमून पर चली जाती है और अपनी ज़िंदगी अपनी तरह से जीती है। इस फ़िल्म के लिए कंगना को नेशनल अवार्ड मिल चुका है। तो ये है दस ऐसी फीमेल सेंट्रिक फ़िल्में जो आपको कम से कम एक बार ज़रूर देखनी चाहिए। इन सारी फ़िल्मों में फीमेल एक्टर्स लीड रोल में हैं, जहाँ हीरो की ज़रूरत ना के बराबर है। इन फ़िल्मों में से आपकी फेवरेट फ़िल्म कौन सी है, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही नए नए वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.